अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, मैं आपकी टीचर आपको उर्दू पढ़ा रही हूँ। आज हम नया सबक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है मेरा वतन। आप अपनी किताबें अपने सामने खोल कर रखें और नज़र रखें। मेरा वतन, यहाँ से हमें शुरू करना है। ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन, वो चिड़िया, वो तोता, वो मैना, वो मोर, वो कोयल, वो बुलबुल, वो कमरी चकोर, वो झीलों की लहरें, वो दरिया का ज़ोर, वो झरनों का गिरना, वो पानी का शोर, वो सरसब्ज़ उसके पहाड़ और बन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। बच्चों, शायर शफ़ीउद्दीन नियर नैयर Nazem के इस बंद में अपने वतन की तारीफ़ें बयान करते हुए फ़रमाते हैं कि मेरे वतन में तरह तरह के खूबसूरत और खुश आवाज़ परिंदे हैं, खुशनुमा झीलें, दरिया और झरने हैं, हरे भरे जंगल और ऊँचे ऊँचे पहाड़ हैं, साफ़ और शफ़ाफ़ पानी का शोर हर तरफ सुनाई देता है। गोया कि मेरा वतन बहुत ही खूबसूरत और हर दौलत से माला माल है। दूसरा बंद है, वो गले, वो मेवे, वो तरकारियाँ, वो खुश रंग फूल की गुलकारियाँ, वो सरसब्ज़ बागों की फुलवारियाँ, वो सैराब और खुशनुमा की यारियाँ। ज़मीनें वो ज़रख़ेज़ दिलकश चमन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। शायर इस दूसरे Nazem में फ़रमाते हैं कि मेरे वतन की ज़मीन ज़रख़ेज़ है, जिसमें अनाज, मेवे, सब्ज़ियाँ और खुशनुमा फूल उगते हैं। जहाँ नज़र पड़ती है खूबसूरत और सरसब्ज़ बाग फूलों से भरे पड़े दिखाई देते हैं। मेरा वतन बिल्कुल जन्नत की मानंद है, जिसे कुदरत ने हर तरफ की नियामतों से नवाजा है।
तीसरा और आखिरी बंद है, पहाड़ों का मंज़र बनों का समा है, इनमें हज़ारों ही चश्मे रवां। कहाँ तक बयां इसकी हों खूबियाँ, है फिरदौस का इस चमन पर गुमां। ये बाग इरम है, ये ये बाग इरम है, ये बाग अदन, ये मेरा वतन है, ये मेरा वतन। शायर इस तीसरे बंद में फ़रमाते हैं कि मेरे वतन में हज़ारों नदी, नाले और चश्मे बहते हैं। मेरा वतन हर तरफ़ खूबसूरत पहाड़ों और सरसब्ज़ जंगलों से घिरा हुआ है। खुद से मुखातिब होकर फ़रमाते हैं कि मैं इसकी खूबियाँ कहाँ तक बयां करूँ? इसमें इतनी खूबियाँ भरी पड़ी हैं जिन्हें बयां करना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है, क्योंकि मेरे वतन पर जन्नत भी रश्क करता है। मुख्तसरन शायर अपने वतन को जन्नत से कम नहीं समझता और इसे जन्नत के दो बागों यानी बाग इरम, जन्नत का बाग और बाग अदन, वो बाग जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को रखा गया है, से तशबीह है। बच्चों, इसी के साथ हमने पूरी नज़म ख़त्म की है। कल हम इसके सवालात करेंगे। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।